hello friends friends आज इस वीडियो में हम एक मैथमेटिकल puzzle देखने वाले हैं फ्रेंड। वो puzzle नहीं है फ्रेंड, एक सिंपल सा मैथमेटिकल equation है फ्रेंड। जैसे वो equation कुछ ये है फ्रेंड। ये जो equation है फ्रेंड दिखने में तो बहुत ही सिंपल सा है, लेकिन फ्रेंड मोर देन 90% लोग इसको गलत कर देते हैं फ्रेंड। आपको विश्वास नहीं हो रहा तो फ्रेंड आप वीडियो को पॉज करके इस equation का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। तो कर दिया फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड अब हम देखते हैं कि आपका आंसर सही है कि गलत है। फ्रेंड वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा फ्रेंड, क्योंकि फ्रेंड वीडियो के लास्ट में मैंने ऐसे equation सॉल्व करने के लिए लाजवाब ट्रिक बताई जिससे आप ऐसे equation सिर्फ एक से दो सेकंड में सॉल्व कर लेंगे फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड यही हमारा नंबर था। तो फ्रेंड अब आपने इसको सॉल्व कैसे किया होगा, तो आपने पहले क्या किया होगा कि आप पेयर बना लिए होंगे ये, उसके बाद इसको सॉल्व कर लिया होगा इंडिविजुअली, उसके बाद अलग कर दिया। जैसे इसको सॉल्व करेंगे तो ये देगा हमारा two, that is sixty four into two, one twenty eight होता है तो टू दे दिया, और इसको सॉल्व करेंगे तो फोर। अब इन दोनों को आपस में सॉल्व कर लिया होगा, दैट इज़ हमारा आंसर आया होगा आपका आंसर वन बाई टू। अच्छा फ्रेंड आपने ऐसे नहीं किया था, तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं। आपने फिर ऐसे किया होगा कि आपने सोचा होगा कि इसको बीच में पेयर बना देते हैं, उसके बाद इसको सॉल्व कर लिया होगा तो एट आया होगा। उसके बाद फ्रेंड आपने एट को टू से डिवाइड कर दिया होगा, फोर आया होगा। अब फोर से फ्रेंड वन ट्वेंटी एट को डिवाइड किया होगा तो थर्टी टू आया होगा फ्रेंड, आपका आंसर कुछ ये आया होगा। आपने ऐसे भी नहीं किया था फ्रेंड। चलिए फ्रेंड फिर तो आपने ऐसे किया होगा कि आपने सोचा होगा कि लेफ्ट साइड से हम स्टार्ट करते हैं, करते चलते हैं, दैट इज़ सिक्सटी फोर से वन ट्वेंटी एट को डिवाइड किया होगा टू आया होगा। उसके बाद फ्रेंड एट से टू को डिवाइड किया होगा तो वन बाई फोर आया होगा। अब फ्रेंड वन बाई फोर को टू से डिवाइड किया होगा that is one upon two आया, वन अपॉन एट आया होगा फ्रेंड। तो आपका आंसर कुछ ये आया होगा। आपने फ्रेंड ऐसे भी नहीं किया था, तब तो फ्रेंड आपने बिल्कुल ये वाला तरीका किया होगा कि आपने राइट से चलते हुए स्टार्ट किया होगा। तो फ्रेंड छोटे साइड से किया होगा कि छोटा है आसानी से होता जाएगा, तो आपने ऐसे किया होगा। क्या किया होगा, टू से एट को डिवाइड किया होगा तो फोर आया होगा। अब फ्रेंड फोर से सिक्सटी फोर को डिवाइड किया होगा तो सिक्सटीन आया होगा। अब सिक्सटीन से वन ट्वेंटी एट को डिवाइड किया होगा तो एट आया होगा। फ्रेंड आपने अगर पिछले तीन मेथड नहीं किए होंगे तो डेफिनेटली आपने ये वाला मेथड किया होगा। तो फ्रेंड आपने ये चारों मेथड, इन चारों में से किसी एक मेथड से किया होगा, लेकिन फ्रेंड अब यहाँ तो चार मेथड मैंने यूज़ किया, चारों में फ्रेंड आंसर तो अलग अलग आ रहा है, लेकिन मेथड तो हमने सेम यूज़ किया ना। फ्रेंड डिवाइड किया है, कहीं हमने कोई गलती तो नहीं की है ना फ्रेंड, एक बार चेक कर लीजिए, नहीं किया है हमने कोई गलती, लेकिन फ्रेंड आंसर फिर क्यों अलग आ रहा है? एक equation के अलग अलग आंसर, ये तो होना नहीं चाहिए फ्रेंड, आंसर तो सेम होना चाहिए। तो फ्रेंड अब पता चला नहीं ये क्वेश्चन इतना खतरनाक क्यों है। तो फ्रेंड आपका कोई भी आंसर आया हो, अब इसमें से सबसे सही वाला तरीका कौन सा है, सबसे सही आंसर कौन सा है, चलिए अब हम वो देखते हैं कि सबसे सही तरीका या आंसर कौन सा है।
तो फ्रेंड आपने कभी ना कभी तो बॉडमास रूल के बारे में तो पढ़ा ही होगा फ्रेंड, उसी के हेल्प से ये इक्वेशन फ्रेंड सॉल्व होगा फ्रेंड। तो फ्रेंड अगर आपने बॉडमास रूल पढ़ा है तो आपने ये भी पढ़ा होगा कि अगर कभी भी हमारा सेम ऑपरेटर, जैसे यहाँ पे देखिए फ्रेंड डिवीजन है, सेम है, हर जगह डिवीजन ही, सेम ऑपरेटर कई बार आ जाए तो उस केस में हम हमेशा लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं, जो सबसे लेफ्ट होगा उसको पहले करेंगे, फिर राइट बढ़ते जाएंगे, ऐसे करेंगे। फ्रेंड ये बहुत ही छोटी सी बात है, लेकिन फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। कहते नहीं कि छोटी छोटी चीज़ें कभी मिस नहीं करनी। वही चीज़ यहाँ पे आपने ये चीज़ मिस कर दी होगी, कभी भी हमारा मल्टीपल ऑपरेटर आ जाए ना, मल्टीपल टाइम सेम ऑपरेटर आ जाए फ्रेंड, तो हमेशा हम लेफ्ट को प्रेसिडेंस देंगे, लेफ्ट से चलते जाएंगे फ्रेंड। तो जो सबसे लेफ्ट में रहेगा उसको हम सबसे पहले करेंगे। तो यही फ्रेंड लॉजिक है इस टाइप के इक्वेशन के लिए फ्रेंड। यहाँ कोई बाउंडेशन नहीं है कि फ्रेंड यहाँ 128 है, यहाँ नंबर कोई भी हो सकता है, बस बाउंडेशन एक यही है कि बीच में हमारा जो ऑपरेटर रहेगा अकेले डिवीजन रहेगा। फ्रेंड डिवीजन ही क्यों, हम प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन भी तो हो सकता है, लेकिन फ्रेंड प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन में कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी। अगर यहाँ बीच में जैसे फ्रेंड यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होता ना, तो आप या तो राइट से करिए या लेफ्ट से करिए, आपका आंसर सेम आता चाहे आप किधर से भी करिए। बस डिफरेंस जो रहता है वो हमेशा डिवीजन के केस में आता है, जब बीच में डिवीजन रहेगा, ठीक है ना फ्रेंड। तो उसी बॉडमास का रूल यूज़ करते हुए हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे फ्रेंड इस इक्वेशन को। तो हमारा यहाँ ऑपरेटर सारी सेम है, यहाँ भी डिवीजन, यहाँ भी डिवीजन, यहाँ भी डिवीजन। तो बॉडमास का रूल था फ्रेंड एक लाइन में, जहाँ कभी भी आपने पढ़ा होगा बॉडमास रूल के बारे में तो एक लाइन में सिंपल सा लिखा हो गया होगा, लेकिन आपने उस समय ध्यान नहीं दिया होगा या अब आपको याद नहीं होगा, बस यही चीज़ है। तो फ्रेंड हम लेफ्ट से मतलब इस साइड से हम स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड सबसे पहले हम इसको करेंगे, that is one twenty eight divided by sixty four, तो इसका आंसर आएगा फ्रेंड हमारा टू। उसके बाद फ्रेंड टू को हम एट से डिवाइड करेंगे, तो एट से डिवाइड करेंगे तो वन अपॉन फोर आ जाएगा फ्रेंड। अब वन अपॉन फोर को टू से डिवाइड करेंगे, that means one upon eight friend, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड, ठीक है ना फ्रेंड, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब फ्रेंड ये करेक्ट ही होगा, ये आपको कैसे विश्वास होगा? अब मैं बोल रहा हूँ इसको ज़रूरी थोड़ा है कि मैं बोल दिया तो मतलब करेक्ट ही होगा, क्योंकि हमने पिछले देखा था फ्रेंड, हमने ये एक दो तीन चार तरीके देख लिए फ्रेंड, कहीं भी हमने कोई गलती नहीं की। तो ये हाँ, तो फ्रेंड सब में सही तरी, तरीके से किया। अब यही वाला आंसर यहाँ पे देखिए फ्रेंड आया था ना, वही आंसर तो सही है। ये हम कैसे करेंगे? तो फ्रेंड ये तरीके से भी सही है क्योंकि बॉडमास का रूल भी था, और दूसरा तरीका है कि हम जो है कैलकुलेटर की हेल्प से इसको वेरीफाई कर लें। तो चलिए फ्रेंड हम कैलकुलेटर की हेल्प से इसको वेरीफाई भी कर लेते हैं। तो फ्रेंड आइए हम ये कैलकुलेटर पे आ गए, हम चेक कर लेते हैं। तो हमारा क्या था, one twenty eight Divided by sixty four divided by eight divided by two. ये देखिए फ्रेंड, हमने सेम उसी सीक्वेंस में लिखा है ना, one twenty eight divided by sixty four divided by eight divided by two, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो लेकिन फ्रेंड देखिए यहाँ आंसर कितना आया फ्रेंड, यहाँ हमारा आंसर आया है point one two five. Friend one upon eight भी होता है पॉइंट वन टू फाइव, मतलब हमारा आंसर सही है फ्रेंड। अगर फ्रेंड आपको इसके लिए भी ट्रिक चाहिए, वन अपॉन एट को तुरंत आप बता देंगे वन ट्वेंटी फाइव कैसे होगा, तो इसके लिए फ्रेंड आप आई बटन पर क्लिक करके ये वीडियो देख लीजिए। उसके बाद तो फ्रेंड आप बहुत आसानी से थ्री अपॉन सेवन कितना होगा, वन अपॉन एट कितना होगा, ट्वेंटी टू अपॉन इलेवन कितना होगा, इन सब नंबरों का फ्रेंड डेसिमल में सिर्फ एक से दो सेकेंड में निकाल लेंगे फ्रेंड। ठीक है, तो आप वो वीडियो भी देख लीजिएगा अगर आपको इंटरेस्ट है तो। तो ये होगा हमारा पॉइंट वन टू फाइव। बस यही एक सिंपल सा लॉजिक था फ्रेंड इसके बीच में कि हमें वही छोटी सी बात अगर याद रहेगी तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा फ्रेंड। तो ये हमारा आंसर था फ्रेंड। ये ऐसा ऐसा वैसा क्वेश्चन नहीं है कि बस ये मज़े प्रैंक करने के लिए या मज़े लेने के लिए किसी से पूछ लिया। ये फ्रेंड एग्ज़ाम्स में भी आते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में भी आते हैं फ्रेंड, रेलवे बैंक हुआ या एनडीए हुआ, ऐसे इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम में भी फ्रेंड ये मैथमेटिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड, इसीलिए आप हल्के में मत लीजिएगा। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया। लेकिन फ्रेंड अगर हम इधर से करते जाएंगे थोड़ा टिपिकल भी हो जा रहा है ना फ्रेंड, अगर ऐसा नंबर नहीं हो तो उसके लिए आपको एक ट्रिक बता देता हूँ। तो फ्रेंड ट्रिक जो है हमारी कुछ ऐसे हैं कि जब कभी भी हमें ऐसा नंबर दिखाई देना तो जो पहला वाला नंबर रहेगा फ्रेंड, ये जो सबसे पहला नंबर रहेगा लेफ्ट साइड से, उसको हम ऊपर सबसे ऊपर ऐसे एज इट इज़ लिख लेंगे फ्रेंड। वन ट्वेंटी एट हमने एज इट इज़. उसके बाद फ्रेंड डिनोमिनेटर में जितने बचे हुए नंबर रहेंगे, जैसे ये बचा हुआ जितना नंबर है ना उसको डिनोमिनेटर में लिख देना है फ्रेंड मल्टीप्लाई करते हुए, जैसे यहाँ सिक्स फोर मल्टीप्लाई करते हुए फ्रेंड, डिवीजन नहीं मल्टीप्लाई करते टू, बस हमने लिख लिया। बस इसी को सिंप्लीफाई कर लीजिए, हमारा आंसर आ जाएगा। और ये सिंप्लीफाई भी बहुत आसानी से हो जाएगा फ्रेंड। ये टू आ गया, टू से टू कैंसिल, ये हो गया one upon eight, one upon eight होता है friend point one two five, ये तो हमने देख ही लिया था। तो ये हमारा आंसर होगा फ्रेंड। कितनी जल्दी आ गया ना फ्रेंड। अब इसके पीछे का लॉजिक भी देख लेते हैं फ्रेंड कि ये सही में ऐसा क्यों होगा। तो इसके पीछे का, तो फ्रेंड इसके पीछे का लॉजिक कुछ ऐसा है कि फ्रेंड जब कभी भी ये जो हमारा डिवीजन वाला सिंबल है इसको अगर हम मल्टीप्लिकेशन में चेंज करेंगे तो फ्रेंड हमारा जो ये नंबर रहेगा वो इन्वर्स हो जाता है। इतना तो आप सभी को आता ही होगा। तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा वन ट्वेंटी टू, इसको डिवीजन को मल्टीप्लिकेशन में चेंज करेंगे तो वन अपॉन सिक्सटी फोर हो जाएगा फ्रेंड, सिक्सटी फोर का इन्वर्स हो जाएगा। तो इसी तरह ये भी हो जाएगा वन अपॉन एट, ये हो जाएगा वन अपॉन टू। फ्रेंड इसको तो ऐसे लिख ही सकते हैं ना फ्रेंड, वन से मल्टीप्लाई करना वन ट्वेंटी एट में सेम बात हो गई फ्रेंड, ये हो जाएगा one twenty eight upon sixty four into eight into two.
तो फ्रेंड यही ट्रिक, यही तो हमारी ट्रिक भी तो थी। ये देखिए यहाँ पे फ्रेंड हमारे यही ट्रिक था ना, हमने यही किया था one twenty eight upon sixty four into eight. तो यही इसके पीछे का लॉजिक है फ्रेंड। अब तो आपको इस तरह के क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, अब तो आप ये puzzle बहुत आसानी से सॉल्व कर लेंगे ना फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, तो ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए फ्रेंड बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे कुछ नई और इंटरेस्टिंग ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।